हेलो गाइस, तो मार्केट देखिए यहाँ कहीं पे फ्लैट ओपन दे रहा है। अगर मार्केट थोड़ा मोड़ा गैप अप या गैप डाउन ओपन दे देता तो यहाँ पे डिसीजन बनाने में आसानी होता, हम जल्दी से डिसीजन बना पाते किसी भी साइड का trade के लिए। लेकिन देखिए मार्केट जब फ्लैट ओपन देता है ना तो प्रॉब्लम क्या होता है, देखिए ऊपर के साइड सेलर बैठा है, नीचे के साइड बायर बैठा हुआ, तो मार्केट क्या करता है, कभी सेलर को ट्रैप कर दिया, कभी बायर्स को ट्रैप कर दिया, तो ऊपर नीचे वॉलेटाइल मोमेंटम करते रहता है। तो ये एक प्रॉब्लम रहता है मार्केट जब फ्लैट ओपन देता है। बाकी हम यहाँ पे क्या करेंगे, किसी भी साइड का trade बनाने में जल्दबाजी नहीं करेंगे, यहाँ पे हम वेट करेंगे, आराम से देखेंगे मार्केट पहला किसको ट्रैप करता है, सेलर का एसएल खाता है ना बायर्स का। उसके बाद किसी एक साइड का जब एसएल क्लियर हो जाएगा उसके बाद ही कोई मोमेंटम वगैरह देख के यहाँ पे trade बनाने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो वेट करते हैं मार्केट का ओपन होने का। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट आज भी ओपन होते कितना अच्छा सेलिंग में जा रहा है। कल भी इसी तरह का मार्केट ओपन होते ही सेलिंग में गया था। हमने क्या प्लान किया था कि मार्केट में अगर यहाँ कहीं पे सेलिंग साइड का position बनाएंगे तो टारगेट कहाँ तक मिल सकता है, तैंतालीस हज़ार चार सौ पचास के आसपास, ठीक है, कल रात वाले प्लान वाले वीडियो में। अब मार्केट डायरेक्टली यहीं तक सेलिंग कर दिया, ठीक है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, वैसे में अब सेलिंग का जो प्लान था हमें उसको वेट करना होगा, मार्केट में डायरेक्टली सेल नहीं कर सकते। अदरवाइज़ देखिए सेलिंग तो बहुत ज़बरदस्त आ रहा है, रिट्रेसमेंट के बाद भी सेलिंग नहीं कर सकते क्योंकि कल भी मार्केट इसी तरह का रिट्रेसमेंट के बाद फिर सेलिंग में आया था, तो वहाँ भी ट्रैप होने का चांसेस ज़्यादा है। तो देखते हैं, वेट करते हैं, कोई बाइंग साइड का ही trade बनाएंगे अगर स्ट्रॉन्ग कैंडल मिला तो। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट ग्रीन कैंडल बनाना शुरू किया, मार्केट अच्छा गिरावट दिया, कहीं ना कहीं सपोर्ट के आसपास आके ग्रीन कैंडल बना रहा है। देखिए बाई करने का यहाँ पे बाई किया जा सकता है, लेकिन दिक्कत क्या है कि देखिए एक तो वीक छोड़ा है, ठीक है, दूसरा नंबर की गिरावट भी काफ़ी ज़्यादा आ गया। अब मार्केट थोड़ा मोड़ा अपसाइड का मोमेंटम किया, करने के बाद फिर से कहीं गिरावट करना शुरू किया तो वैसे में रिस्क ज़्यादा रहता है। छोटा मोटा कैंडल बनाता ना रेड कलर का तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होता, हम यहाँ पे बाइंग साइड का position आराम से बना लेते, लेकिन कैंडल स्ट्रॉन्ग है। ऐसे में क्या होता है, मार्केट थोड़ा ऊपर गया फिर नीचे आ गया फिर ऊपर गया, ये तो इस तरह का परेशान करते रहता है। बाकी वेट करते हैं, थोड़ा सा देखते हैं मार्केट में। अब डायरेक्टली ऐसा तो नहीं है कि इस तरह का गिरावट में मार्केट डायरेक्टली ऊपर चला जाएगा, थोड़ा मोड़ा कैंडल तो ठीक ठाक बना रहा है। देखिए एंट्री करने का बहुत अच्छा एंट्री यहाँ पे बन जाता है, लेकिन फिर मार्केट अगर थोड़ा निकल गया ना, फिर एंट्री लेने से फिर रिस्क रहता है कि मार्केट अगर डाउन साइड आया तो वहाँ पे क्या होता है, जल्दी ऐसे हिट हो जाता है, ठीक है। बाकी रिस्क लेने का यहीं पे लग रहा है, बाइंग साइड का रिस्क ले लूँ, लेकिन कैंडल वगैरह देख के मैं थोड़ा वेट कर रहा हूँ, तो वेट करता हूँ, वेट करता हूँ, ठीक है, जल्दबाजी नहीं करूँगा, वेट करता हूँ। इसी कैंडल का मैं बात कर रहा था, देख रहे हैं। अब यहाँ पे कोई position अगर बनाता ना तो ये जो गिरावट आ रहा है ना, इसमें क्या होता है, एसएल हिट होने का चांसेस ज़्यादा होता है, लॉस वगैरह ज़्यादा दिखने लगता है, इसलिए मैं यहाँ पे वेट कर रहा था। अब देखिए अगर सस्टेन करता है इस लेवल का तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, position बनाने का कोशिश करेंगे। देखिए हमने बाइंग साइड का position बना लिया, बाई किया है तैंतालीस हज़ार तीन सौ का सी। अभी देखे तो कॉस्ट के आसपास चल रहा है। हमने यहाँ कहीं पे बाइंग साइड का position बनाया, ये कैंडल जब थोड़ा ग्रीन बन रहा था। अब देखिए रिस्क यहाँ पे मैंने क्यों लिया, यहाँ पे रिस्क काफ़ी ज़्यादा है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे टारगेट जल्दी मिल जाएगा या फिर कुछ भी हो जाएगा, लॉस होने का चांसेस भी ज़्यादा है। अगर मार्केट लो वगैरह का ब्रेकडाउन करता है ना तो यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं, अपना जो एसएल है ना तुरंत हिट हो जाएगा। जो लॉस का लिमिट होने वाला अपना यहाँ पे सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास का लॉस का लिमिट रहेगा। बाकी प्रॉफिट हम आठ सौ नौ सौ जैसा मार्केट के मोमेंटम के अकॉर्डिंग मिलेगा लेने का कोशिश करेंगे, ठीक है। बात करते हैं हमने यहाँ पे बाइंग साइड का position क्यों बनाया। देखिए मार्केट में हम यहाँ पे सेलिंग का ही प्लान किए थे कि मार्केट छोटा मोटा यहाँ पे गैप डाउन वगैरह देगा तो हम यहाँ पे सेलिंग करेंगे, ठीक है। अब गैप डाउन ओपन तो दिया छोटा मोटा, लेकिन दिक्कत क्या था कि ये जो कैंडल बना है ना, काफ़ी शार्प और स्ट्रॉन्ग कैंडल बना दिया। हमने क्या प्लान किया था कि यहाँ पे सेलिंग करेंगे, टारगेट कहाँ पे बुक करेंगे, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ, चार सौ पचास के आसपास, ठीक है। अब मार्केट वहीं पे डायरेक्टली सेलिंग आके होकर आ गया। तब यहाँ पे आप सेलिंग करेंगे ना तो ऐसे में क्या होता है, देखिए इस तरह का कैंडल वगैरह देख के जो भी बायर्स रहता है ना, वो अपना position काट के भाग जाता है, वो वेट नहीं करता। तो यहाँ पे बायर्स का नीचे के साइड एसएल वगैरह नहीं था, ऊपर से ब्रेकडाउन वगैरह कर दिया फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड का। तो ये एक पॉइंट था कि यहाँ पे अब सेलर वगैरह एंट्री भी ले सकता है, रिटेस्ट भी कर दिया। बस यहाँ पे दिक्कत ये है कि मार्केट देखिए ये कैंडल स्ट्रॉन्ग बना है, कहीं से भी मार्केट थोड़ा मोड़ा अपसाइड का मोमेंटम करके फिर से अगर सेलिंग वगैरह में आता है ना तो यहाँ पे अपना एसएल हिट हो जाएगा। बाकी यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम मिल सकता है, जो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल के ब्रेकडाउन के बाद कोई position बनाने का कोशिश कर रहा है तो उसको ट्रैप करते हुए मार्केट अपसाइड का एक मोमेंटम कर सकता है। अदरवाइज रिस्क तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन ठीक है, अपने प्लान के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे काम किया। बाकी प्रॉफिट लॉस जो होता है देख लेते हैं मार्केट में, ठीक है। तो वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए मार्केट बहुत अच्छा गिरावट कर दिया और अपना जो लॉस है वो बढ़कर अढ़ाई सौ तीन सौ के आसपास चलना शुरू हो चुका है। तो जस्ट वेट करते हैं, मार्केट ने लो का ब्रेकडाउन किया इसका, जो कि लग रहा था मेरे को मार्केट कर सकता है, क्योंकि ये वीक वाला कैंडल छोड़ता है ना तो मार्केट थोड़ा परेशान करता है इस तरह से। लेकिन बहुत बार क्या होता है कि जब नीचे के साइड एसएल नहीं होता ना तो मार्केट वो ऐसा कैंडल बना के भी अपसाइड का मोमेंटम कर देता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे position बनाया था। बाकी देखते हैं अब यहाँ से अगर फर्दर गिरावट करना शुरू करता है ना तो, तो मार्केट देखिए कुछ ज़्यादा ही डाउन साइड का मोमेंटम कर सकता है। अदरवाइज़ यहीं पे कोई ग्रीन कलर का स्ट्रॉन्ग कैंडल बना दिया ना बड़ा सा, तो हमें यहाँ पे एक अपसाइड का मोमेंटम देखने मिल जाएगा। देखिए कहीं ना कहीं लॉस कम होकर एक सौ डेढ़ सौ के आसपास चल रहा है अभी, ठीक है। वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। निफ्टी भी थोड़ा सा वीक दिख रहा है, निफ्टी थोड़ा अपसाइड का मोमेंटम करता है ना, तो यहाँ भी हमें एक अच्छा अपसाइड का मोमेंटम देखने मिलता है BankNifty में भी। तो वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मार्केट कहीं ना कहीं साइडवेज बिहेव कर रहा है, धीरे धीरे मोमेंटम कर रहा है, बिल्कुल एनर्जी नहीं है मार्केट में, थोड़ा मोड़ा अपसाइड का मोमेंटम कर रहा है, फिर से गिरावट कर दे रहा है, फिर ऊपर फिर नीचे। तो इस तरह का देखिए साइडवेज मार्केट में किसी का बेनिफिट नहीं होता सिवाय सेलर के। तो वेट ही कर रहा है, देखिए अभी फिर से लॉस वगैरह चल रहा है, एक सौ दो सौ के आसपास ही लॉस चल रहा है, कुछ ज़्यादा लॉस वगैरह चल नहीं रहा। तो अपसाइड का मोमेंटम कर रहा है, लेकिन ज़्यादा कुछ स्ट्रॉन्ग कैंडल बना नहीं रहा। जब तक स्ट्रॉन्ग कैंडल वगैरह नहीं मिलेगा ना हमें, तब तक यहाँ पे कुछ लग नहीं रहा मार्केट अपसाइड का मोमेंटम कर पाएगा ज़्यादा। बाकी वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है नहीं होता। गाइस यहाँ पे देखिए market back to back green candle बना के ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। कहीं ना कहीं देखिए कॉस्ट के आसपास आ चुका है, दो सौ अढ़ाई सौ के आसपास लॉस चल रहा था, थोड़ा मोड़ा प्रॉफिट भी दिख रहा था, लेकिन ये जिस तरह का कैंडल बना के जा रहा है ना, ये कितना सस्टेन कर पाएगा सही में बता रहा हूँ, मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा। बाकी ऐसा होता क्या, देखिए जब back to back green candle बना के जाने का कोशिश करते ना, थोड़ा मोड़ा ऊपर गया, हल्का फुल्का ब्रेकडाउन दिया, फिर से मार्केट गिरावट करना शुरू करता है। तो ये एक दिक्कत लगता है यहाँ पे। अगर बड़ा कोई शार्प कैंडल बनाता तो भी चांस था कि हाँ मार्केट ऊपर जा सकता, लेकिन इस तरह का छोटा छोटा कैंडल बना के पता नहीं क्या होगा। ठीक है, वेट करते हैं यहाँ पे टारगेट एसएल का, जब तक लॉस का लिमिट खत्म नहीं होता तब तक मार्केट में वेट करेंगे। बाकी टारगेट मिलेगा तो यहाँ पे जल्दी से एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, वेट करते हैं।
तो गाइस यहाँ पे देखिए अपना लॉस बढ़कर 400-500 के आसपास चलना शुरू हो चुका है और मार्केट ने बहुत अच्छा कैंडल बना के गिरावट कर दिया और इस लेवल का ब्रेकडाउन भी कर दिया। तो जस्ट यहाँ पे एग्जिट कर देंगे, लॉस का लिमिट खत्म होने को ही है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए हमने trade एग्जिट कर दिया और जो हमने लॉस बुक किया वो छः सौ रुपये के आसपास का लॉस बुक किया। पोजीशन कब बनाया था? नौ बज के अट्ठाईस में, दस बज के चार में हमने एग्जिट कर दिया, ठीक है। बात करते हैं हमने यहाँ पे बाइंग साइड का पोजीशन क्यों बनाया था। देखिए सबसे पहला रीज़न था कि नीचे के साइड कोई भी बायर्स का मेजर एसएल नहीं था, ठीक है। अगर छोटा मोटा गैप डाउन ओपन देता, सेलिंग वगैरह इतना फास्ट नहीं आता, तो मैं भी यहाँ पे सेलिंग साइड का ही पोजीशन बनाता, ठीक है। अब मार्केट क्या किया, डायरेक्टली सेलिंग आ गया, तो यहाँ पे नीचे के साइड कोई एसएल वगैरह नहीं था। और दूसरा नंबर पॉइंट था कि मार्केट देखिए चार्ट रिपीट नहीं करता, हम जानते हैं ये, ठीक है। मार्केट कल भी क्या किया था, इसी तरह से सेलिंग आया था, सेलिंग आने के बाद रिट्रेसमेंट के बाद फिर कहीं ना कहीं सेलिंग देखने मिला था, ठीक है। तो वो मेरे को यहाँ पे समझ में आ रहा था कि मार्केट एक तो नीचे के साइड एसएल नहीं है, दूसरा नंबर यहाँ पे चार्ट वगैरह रिपीट करेगा नहीं, तो वो ध्यान में रखते हुए रिस्क के साथ हमने क्या किया, यहीं कहीं पे एंट्री बना लिया। बाकी देखिए मार्केट थोड़ा मोड़ा गिरावट देने के बाद मोमेंटम भी किया, कहीं ना कहीं थोड़ा मोड़ा प्रॉफिट भी चला था, लेकिन कुछ खास अपसेट का मोमेंटम किया नहीं, मार्केट फर्दर गिरावट ही कर रहा है अभी भी, ठीक है। तो सिंपल सा लॉजिक, जिस तरह से हम डेली ट्रेड करते हैं उसी तरह से ट्रेड बना। बाकी ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।